नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। वीकेंड चर्चा में आपका स्वागत है। बीते दो साल से कोरोना अपना कहर बरपा रहा है। लाखों लोगों की जान गई, अर्थव्यवस्था चरमरा गई। पहली लहर देखने के बाद देश दुनिया थोड़ी संभली थी, लेकिन कोरोना के कम होते आंकड़ों ने लोगों के जहन से कोरोना का डर कम कर दिया, जिसकी वजह से लोग लापरवाह हो गए और कोरोना का नया वेरिएंट डेल्टा कहर बनकर टूट पड़ा। कोरोना की दूसरी लहर की जिम्मेदार सिर्फ लापरवाही नहीं है, और भी कई वजह थी, जैसे कमजोर स्वास्थ्य व्यवस्था, संसाधन की कमी और सबसे अहम देश में चुनाव। इन चुनावों की कीमत लाखों लोगों को दूसरी लहर के दौरान जान गंवा के अदा करनी पड़ी। देश में पांच राज्यों में चुनाव थे, जिनके लिए सभी राजनीतिक दलों ने कई रैलियां करी, दौरे करे, जनसभाएं की, जिसमें लोग अलग-अलग जगह से सफर करके भी आए और लाखों लोगों की भीड़ में कोरोना के डेल्टा वेरिएंट का तेजी से प्रसार हुआ। बात करें बंगाल चुनाव की, तो अपना दमखम दिखाने के लिए राजनीतिक पार्टियों ने कोरोना के बीच बड़ी-बड़ी रैलियां, जनसभाएं आयोजित की। एक तरफ पूरे देश में कोरोना का कहर देखने को मिल रहा था, दूसरी तरफ बंगाल में इन सब चीजों से बेखबर बने पार्टियां चुनावमय थी, जिसका नतीजा चुनाव के बाद सामने आया, जहां बंगाल चुनाव के बाद हर दूसरे घर में कोरोना संक्रमित थे। इतना ही नहीं, चुनावी दौर खत्म होने के बाद जो मौत ने तांडव किया, शायद ही उसे कोई भूल पाए। कोरोना ने इतनी लाशें बिछा दी कि कब्रिस्तान में जमीन और शमशान में लकड़ियां कम पड़ गईं। हाल तो ये था कि अंतिम संस्कार के लिए लोगों को घंटों इंतजार करना पड़ता था। लाशें दो-दो दिन तक अंतिम संस्कार के इंतजार में लाइनों में पड़ी रही। लोग अपनों को बचाने के लिए मिन्नतें करते रहे, रोते बिलखते रहे, ऑक्सीजन नहीं मिली और लोग मरते रहे। लेकिन सरकार को सुध तब आई जब चुनाव खत्म हो गए। सभी राज्यों में जब चुनाव खत्म हो गए, उसके बाद शुरू हुआ सख्त निर्देशों का दौर। देश में दूसरी लहर के दौरान दूसरी बार लॉकडाउन लगाया गया, जिसके बाद अर्थव्यवस्था को तो एक और धक्का लगा, लेकिन जो कोरोना की बेलगाम रफ्तार थी उस पर लगाम लगी और हालात सामान्य हुए। और आज स्थिति सामान्य है। इस सामान्य स्थिति और कम होते आंकड़ों को देखकर लोग फिर से लापरवाह हो गए हैं, मास्क नहीं लगा रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं और सबसे अहम बात ये कि चुनाव सर पर है और कोरोना ने फिर से दस्तक दे दी है। और इस बार कोरोना और शक्तिशाली होकर लौटा है, यानी नए वेरिएंट में कई म्यूटेशन हुए हैं, जिसकी वजह से ये काफी तेजी से फैलता है।
ओमिक्रॉन वेरिएंट कितनी तेजी से फैल रहा है, इसका नतीजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि शुक्रवार को दक्षिण अफ्रीका में 16,055 नए मामले सामने आए और 25 मरीज की मौत हुई है, जबकि नवंबर के दूसरे हफ्ते में हर दिन महज 200 मामले ही सामने आ रहे थे। हालांकि बढ़ते संक्रमण के बीच वैज्ञानिकों ने छोटे बच्चों को लेकर चिंता जताई है। कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन भारत पहुंच चुका है और इससे 4 संक्रमित भी सामने आए हैं, साथ ही कई संदिग्ध लापता हैं। अब सवाल यह है कि क्या इतिहास फिर से दोहराया जाएगा, क्योंकि कोरोना के नए वेरिएंट ने दस्तक दे दी है और चुनाव भी सिर पर है। क्या इस बार भी कोरोना के बीच चुनाव रहेगा खास? इस बार चुनाव के बाद क्या होगा परिणाम? बदलेगी सत्ता या जाएगी फिर से लोगों की जान? ओमिक्रॉन को देखते हुए क्या होगा चुनाव आयोग का फैसला? चुनाव को लेकर जल्द सख्त निर्देश दिया जाएगा या रैली और जनसभा ऐसे ही आयोजित होती रहेगी या फिर इस पे लगेगी लगाम? लोकतंत्र में चुनाव है जरूरी या सस्ती है लोगों की जान? बच्चों को वैक्सीन कब? ये तमाम सवाल हैं जिसपे आज हम चर्चा करेंगे और हमारे साथ चर्चा के लिए दो मेहमान मौजूद हैं। बीजेपी से हमारे साथ जुड़ चुके हैं देशबंधु जी दीक्षित जी और कार्डियोलॉजिस्ट हमारे साथ डॉक्टर संतोष यादव जी जुड़ चुके हैं। दोनों मेहमानों का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बीजेपी से। जिस तरह से चुनाव सर पर है और ओमिक्रॉन ने दस्तक दे दी है, सरकार की क्या कुछ तैयारियां हैं?
जैसा कि आपने आज चर्चा छेड़ी और मैम आपने कोरोना को पुनः जो आपने नया वेरिएंट बताया, इससे पहले भी हम कई दौर में बैठ चुके हैं, जहां आपने देखा alpha, beta, delta, delta plus आया। लेकिन मैम आपको और मैं आपकी जनता को और आपके न्यूज़ चैनल जो कि बहुत ही जिम्मेदार चैनल है, और इस कोरोना में आप लोगों ने भी हमारी बड़ी ये जो चौथा स्तंभ कहा जाता है, बहुत बढ़ चढ़कर हमारे साथ रहा। लेकिन आपने देखा ये एक वैश्विक महामारी था जिसका इलाज न मेरे पास था।
जी
अभी आपने आंकड़े प्रस्तुत किए तो मैं अब आंकड़ों में नहीं जाना चाहूँगा, मैं पॉजिटिव माइंड सेट से वार्तालाप को आगे बढ़ाऊंगा। आपने देखा पहले चरण में भी विश्व के बहुत से देश, हमारा एक देश विकासशील देश है, बहुत बड़े-बड़े विकसित देश, इटली, फ्रांस, स्विट्जरलैंड, ब्राजील, यहाँ तक कि सर्वशक्तिशाली अमेरिका, वहाँ भी डेथ, मृत्यु आपने कहा दर जो है हमारे देश से बहुत बड़ी थी।
जी।
अब आते हैं हम अपने देश की बात करते हैं। विश्व की जनसंख्या के हिसाब से देखें तो चीन के बाद हमारा देश जो है दूसरे स्थान पर आता, लगभग सवा सौ करोड़ आबादी का प्रतिनिधित्व करते हैं। हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्रद्धेय जी के ये जीवटता का ही प्रमाण है कि पहली चरण के बाद भी जब कोरोना हमारे देश में दस्तक दिया और उनको पता चला तो आपने देखा होगा संपूर्ण लॉकडाउन लगाकर उन्होंने एक तरह से पूरे भारत को बंद कर दिया। लेकिन हमारे, उन्होंने कहा भी जान है तो जहान है, और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अनवरत पूरा संगठन को लगाकर भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को दूर करने के प्रयास किया और सभी जन जन तक दवा समय से पहुंचे, खाद्यान्न जरूर पहुंचे और रोजी रोजी रोटी का भी इंतजाम किया। उसके बाद आपने कहा कुछ दौर ऐसा आया आपातकालीन जिससे मैं इनकार नहीं कर सकता हूं, और हमारे डॉक्टर साहब भी पैनल में बैठे हैं, मृत्यु दर बैठी, लेकिन ये एक ऐसा वायरस था जिसके बारे में न हमें, न हमारे मेडिकल डिपार्टमेंट को, न हमारे साइंटिस्ट को कोई जाए, और इसका जो म्यूटेशन वो बदलता रहा। लेकिन इसके, इसको ध्यान में रखते हुए भी हमारे प्रधानमंत्री ने भी देखिए विश्व के सभी देशों से संवाद का कार्यक्रम चालू रखा और जो बेस्ट से बेस्ट उपाय हो सकता उसको लाने का प्रयास किया। और जान है जहान के बाद हमारी अर्थव्यवस्था की भी व्यवस्था उन्होंने की।
जी।
अब आपने बात की पश्चिम बंगाल की, मैं आपके इस प्रश्न का शिखा जी उत्तर दे दूं। पश्चिम बंगाल में भी चुनाव आयोग ने जब पहले चरण में कहा तो यही विपक्षी पार्टियां कहती थी कि नहीं यह स्टंट है, यह स्ट्रेटजी है, लेकिन हमारी जो आईबी रही, हमारी जो मेडिकल रिसोर्सेज रहे, हमारे जो साइंटिस्ट थे, वह कहते थे इसको टालो, लेकिन वो कहते थे नहीं, संविधान का ये दुरुपयोग कर रहे हैं, सारी संवैधानिक चुनाव आयोग के ऊपर ही दबाव बना रहे हैं, हम चुनाव चाहते हैं और चुनाव समय पे चाहते हैं। और इन लोग का, इन लोग ने उस चीज के आड़े हाथ लेके सुप्रीम कोर्ट में भी देखिए, राष्ट्रपति महोदय में भी सारी विपक्षी पार्टियां, आप जानते होंगे शिखा जी, मीडिया जानते हैं, इन्होंने विशेष रूप से ज्ञापन दिया और बार बार दबाव बनाया कि नहीं पश्चिम बंगाल के चुनाव, और जिसका हश्र ये हुआ।
जी।
उसके अलावा आप देख लीजिए जो बेहतर से बेहतर व्यवस्था हो, जहां ऑक्सीजन की कमी रही, हमारे सोलह राज्यों की जहां पे हमारी सरकारें हैं, वहां देखिए वेंटिलेटर की व्यवस्था की, एक एक मरीज के लिए हमारे भारतीय जनता पार्टी का जो चार करोड़ कार्यकर्ता रहा वो दिन रात मेहनत करता रहा।
जी। जी।
उसके बाद हमारा एक अनुशासित संगठन आप आरएसएस देखें, उसका एक एक व्यक्ति लोगों की सेवा करने में लगा रहा।
जी। काम तो किया गया, दो लहर भी देखी है हमने। जी संतोष जी, मैं आपके पास आऊंगी, आप चिकित्सक हैं, तो कितना सुधार हुआ है स्वास्थ्य सेवाओं में? जिस तरह से हमने दो लहर देखी है तो कितना बदलाव देखने को मिला है?
देखिए, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने ये पब्लिक को जागरूक करने के लिए बहुत ही अच्छा टॉपिक चुना है, ओमिक्रॉन वायरस।
जी।
तो इस समय पहले की तुलना में इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे पहले एकाएक ऑक्सीजन की कमी थी ऐसा कहा गया जाता था, अब लगभग लखनऊ की जहां तक स्थिति है, हर सीएचसी पे, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पे, मेडिकल कॉलेजों में अब ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं, प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन प्लांट वहीं पर स्थापित हो गए।
जी।
वेंटिलेटर की कोई ऐसा अभाव नहीं है, क्योंकि एक लहर देखने के बाद पूरा चिकित्सा जगत पूरी तरह उसको झेल चुका है। झेलने के बाद अब चिकित्सा जगत पूरी तरह तैयार है और माननीय मुख्यमंत्री जी ने अभी निर्देश दिया है कि सभी बस अड्डों पे और जो लोग एयरपोर्ट से आ रहे हैं या बाहरी इंटरनेशनल फ्लाइट्स आ रही हैं, जहां क्योंकि ये पहला केस जो हुआ इसका 24 नवंबर को, वो दक्षिण अफ्रीका में दो केस आए और उसके बाद इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो है 15 तारीख के बाद लगभग सभी फ्लाइटों को रेड अलर्ट जारी कर दिया गया हिंदुस्तान गवर्नमेंट की तरफ से।
जी। जी। जी, तो जिस तरह से ये दोनों लहर देखी गई है, हमारा देश आगे तो बढ़ रहा है लेकिन लोग लापरवाह भी हो रहे हैं।
With
से तो लगभग सभी लोग अलर्ट हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है, क्योंकि लोग थोड़ा सा इस समय ढिलाई बरता रहे हैं, जैसे कि शादी विवाह का टाइम है, ये सब है, मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजर का यूज करना, ये लोग लगभग भूल रहे हैं।
जी। जी।
इससे ये वायरस तो ठीक है, ओमिक्रॉन है, इसका म्यूटेशन क्षमता बहुत तेजी के साथ ही बढ़ रहा है, साथ साथ इसका पालन करना बहुत ही नितांत आवश्यक है।
जी, जिस तरह से इस वक्त कोरोना भी है और दूसरी तरफ चुनाव भी है, और एक तरफ हम देख सकते हैं कि लोग अपनी दिनचर्या को समान रूप से चला रहे, कोरोना को भूलते हुए जा रहे हैं, तो ये लापरवाही कितनी महंगी पड़ सकती है।
जी शिखा जी, हेलो।
जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं संतोष जी? जी, देशबंधु जी, मैं आपके पास आती हूँ। तो जिस तरह से हमने दो लहरें देखी हैं कोरोना की, और कोरोना की लहरों के बावजूद भी इस तरह से रैलियां हो रही हैं, दूसरी लहर में हमने देखा कि रैलियों का क्या असर हुआ, लेकिन अभी भी सुरक्षा के इंतजाम में कुछ कमी देखने को मिल रही है, क्या कहेंगे इस पे?
शिखा जी, मैं आपकी बात को, डॉक्टर साहब डिस्कनेक्ट हो गए थे, पुनः आगे बढ़ाते हुए कहता हूँ, जैसा आपने कहा रैलियों का, तो देखिए लोकतंत्र का एक पर्व है, चुनाव, चुनाव आयोग अपना निर्धारित करेगा अपना कार्यक्रम, लेकिन इस बीच हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री के अथक प्रयासों से आपने देखा जो पूर्ववर्ती सरकारों ने स्वास्थ्य सेवाओं का खस्ता हाल कर दिया।
जी। जी।
अभी डॉक्टर साहब ने देखिए उस बात को पुष्टि की कि 75 के 75 जिलों में हमने आपातकालीन ऑक्सीजन की व्यवस्थाएं कर रखी हैं। हमारी स्वास्थ्य सेवाएं इतनी अच्छी हैं। अभी आपने जो जानकारी दी कि बच्चों के ऊपर बुरा असर है या गैदरिंग है, देखिए हम जान है तो जहान है। मैं आपके चैनल के माध्यम से, आपका चैनल एक जिम्मेदार है, मैं निवेदन करूंगा कि सभी लोग मास्क लगाएं और आपने देखा है जो हमारी कोविड की लाइन है, कोविड लाइन का पालन करें पूर्णतः और सैनिटाइज रहें। और साथ ही साथ यह भी निवेदन करूंगा कि जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं कराई है, आपने देखा अभी तक सरकार रजिस्ट्रेशन करती थी, अब उन्होंने रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को भी आप खत्म कर दिया। कैंप लगे हैं, आप जाकर स्वतः बताकर बताए कर अपना वैक्सीनेशन करा सकते हैं। और 100 करोड़, आपको जानकारी के लिए बता दूं, एक सुखद सूचना है कि लगभग 100 करोड़ लोगों को हम वैक्सीनेशन पूरा कर चुके हैं। अब रही बात, मैं उत्तर प्रदेश के आंकड़े की याद करता हूं। 22 करोड़ की आबादी में बता दूं आपको लगभग 12 करोड़ वैक्सीनेशन हो चुके हैं शिखा जी, जिसमें 10 करोड़ लोगों को पहले फेज का टीका लग चुका है।
जी।
अगर मैं गलत हूंगा तो डॉक्टर साहब मुझे करेक्ट करेंगे। और लगभग 5 करोड़ लोगों को दोनों डोज जो लग चुकी हैं, तो हम चाहेंगे ये वर्ष बीतते बीतते लगभग सभी लोग को टीकाकरण पूरा हो जाए और जो आने वाले वायरस से बचाव हो सके।
जी।
और चाहे हम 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 चाहेंगे।
लेकिन अब सवाल तो यही है कि जैसे इससे पहले चुनाव के वक्त में देखा गया था, पूरे देश में कोरोना अपने चरम पर था, बंगाल में और जिन राज्यों में चुनाव थे वहां पे सख्ती नहीं की गई, इलेक्शन कमीशन ने भी देर से आदेश दिए और रैलियां चल रही थी, अपने चरम पर चल रही थी। और अगर इस बार भी यही गलती दोहराई जाती है, रैलियों का दौर चलता है, चुनाव में अगर सत्ता व्यस्त हो जाती है, पक्ष विपक्ष दोनों रैलियां करने लगते हैं, तो इससे प्रसार हो सकता है। हम डरा नहीं रहे हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि जो जनता है वो जागरूक रहे और जो सरकार है, जो पक्ष है, विपक्ष है, वो भी अपनी जिम्मेदारी समझे।
शिखा जी, मैं आपको कहना चाहूंगा, आपने जो बताया कि पश्चिम बंगाल के चुनाव में इन्हीं विपक्षी पार्टियों में एक बार आप इन विपक्षी को पार्टियों के यही हमारा जो वैक्सीन था, इन, इन, इन्होंने इनको जिहादियों की, विदेशियों की वैक्सीन बताया।
जी। लेकिन केंद्र में तो आपकी सरकार थी, उसको भी तो ध्यान रखना चाहिए कि अगर इससे प्रसार होता है कोरोना का तो पूरे देश में क्या असर पड़ेगा, लेकिन केंद्र सरकार ने भी इस पे ध्यान नहीं दिया।
हमने ध्यान दिया, लेकिन आपको बताएं यह प्रसार क्यों हुआ, इसके पीछे आप भी जानते हैं। हमारे मना करने के बाद भी ये लोग रैली करते रहे, हमारे मना करने के बाद भी हमने कहा वैक्सीन सबको लगवानी चाहिए।
जी।
आपने देखा होगा, आपने हमारे सपा के अखिलेश जी को देखा, उन्होंने जिस विदेश को वैक्सीन कही उनके पिताजी ने आज लगवाई और अब उसी वैक्सीन को वो लगवाने को तैयार हैं।
क्या बीजेपी की रैलियां नहीं हुई थी? देशबंधु जी, क्या बीजेपी ने रैली नहीं करी? जिस जिस तरह से रैली और जनसभाएं हुई थी उसमें बीजेपी की भी काफी रैली देखने को मिली और इसमें काफी भीड़ भी एकत्र हुई थी।
शिखा जी, मैं आपको बता रहा हूं, हमारी रैली हुई, मैं आपको इनकार नहीं कर सकता हूं, ये लोकतंत्र का प्रयोग है, रैलियां हुई, लेकिन आपने देखा होगा हमने रैली का जितनी भी हमारी रैलियां हुई सब कोविड प्रोटोकॉल के अंतर्गत हुई, सभी ने मास्क लगाया।
जी। जी।
और हमारे दुष्प्रचारों ने आपने देखा ना इन्होंने मदद की, ना इन्होंने सरकार का कोई सहयोग किया, ना इन्होंने जनता के लिए अपने वादे रहे।
कोविड प्रोटोकॉल में भीड़ जुटाना आता है देशबंधु जी। जी।
केवल कमरे के अंदर बैठ के हमारे विपक्षी जी, हमारे अखिलेश जी, हमारी मायावती जी, हमारे राहुल गांधी जी खाली ट्विटर करते रहे, सड़कों पर ये कहीं नहीं नजर आए। और दूसरी आपको बता दें, हमारी वैक्सीन को ये कहते रहे और विपक्ष के पास अब कोई मुद्दा नहीं बचा है, ये हमारी वैक्सीन को विदेशी मुद्दा बनाए, जबकि हमारे देश के यशस्वी श्रद्धेय प्रधानमंत्री जी ने आप देखा अनवरत विदेश से चाहे जो भी डोज रहा, यहाँ कमी रही उसको प्रयास किया, इनके इंफ्रास्ट्रक्चर को सुधारा और हम प्रयास करते रहे कि हम अपनी जनता को पूरे से पूरे बचा सके और जनता के जान की रक्षा करते हुए प्रगति के पथ पे आगे बैठने का प्रयास हमारी दोनों सरकारों ने पूरे मन से किया।
आप मुद्दे से अलग जा रहे हैं देशबंधु जी, आप मुद्दे से अलग जा रहे हैं, हम यह बात कर रहे हैं कोरोना पर। जी। जी, इस टाइम क्या व्यवस्था करी जा रही है, कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग करी जा रही है, किस तरह से आप कोरोना को बढ़ने से रोकेंगे?
देशबंधु जी,
शिखा जी, मैं आपको बता दूं, जैसा आपने कहा, अभी डॉक्टर साहब ने कहा, हमें पता चला है ओमिक्रॉन जो नया वेरिएंट आया है साउथ अफ्रीका से, उसे दो केस आए हैं। उसके लिए मैं बता दूं, हाँ, उसके लिए मैं बता दूं, हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सारे एयरपोर्टों पर आईटीपीसीआर की जांच हुई है।
अब चार हो गए हैं। जी
जो भी विदेशी आएगा, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, पिछले साढ़े सात हजार लोग हमारे 21 एयरपोर्टों पर उतरे, सबकी आईटीपीसीआर जांच होगी। और उन्होंने ऐसी व्यवस्था की है कि अब जो विदेश से आने वाले हमारे नागरिक हों चाहे हमारे अतिथि हों, जान रही हैं अब छुट्टियों का मौसम है, तमाम जगह पर्यटक भी आते हैं, तो उनकी आईटीपीसीआर होगी, उनको परेशानी ना हो, तो वहीं पे उनकी जो है 60 मिनट के अंदर, 60 मिनट के अंदर रिपोर्ट आएंगी।
जी जी
और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जिनका वैक्सीनेशन नहीं है वहीं एयरपोर्ट पे हमारे वैक्सीनेशन की व्यवस्था की गई है और वहीं पे हमारा वैक्सीनेशन होगा।
बिल्कुल।
और अगर आईटीपीसीआर में वो पॉजिटिव पाए जाते हैं तो आपने देखा उनके लिए क्वारंटाइन सेंटर तुरंत भेज के हम ये जो नए वायरस को अपने देश में प्रसारित होने से रोकने के लिए हमारा समुचित प्रयास रहेगा।
जी संतोष जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। जिस तरह से पहले से विशेषज्ञ कह रहे थे कि तीसरी लहर बच्चों के लिए खतरनाक साबित होगी, तो क्या ओमिक्रॉन तीसरी लहर साबित होगा? अगर तीसरी लहर साबित होगा तो इसका बच्चों पे कितना असर पड़ेगा?
देखिए, जहां तक बच्चों की बात है, ये तीसरी लहर का अभी भारत में ऐसा बहुत, इसमें कुछ बेसिक, हेलो
जी
हेलो hello हेलो हेलो.
संतोष जी, आपको आवाज आ रही है? हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। देशबंधु जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। जिस तरह से हम बात कर रहे हैं यहाँ पे चुनावी रैलियों की, जो कि खतर, खतरा साबित हो सकती है। लोकतंत्र में चुनाव जरूरी है, लेकिन क्या व्यक्तियों की जान जरूरी नहीं है?
शिखा जी, मैं आपकी बात कह रहा हूं, हमारा यह प्रयास है और हमारे श्रद्धेय मुख्यमंत्री आदित्य योगीनाथ जी का प्रयास है कि जब तक, मेरे ख्याल से अभी हमारे पास 3-4 महीने का कार्यकाल है, जब चुनाव आयोग अपनी तिथियां घोषित करेगा, तब तक हमारा ये प्रयास है कि आपने जो बात कही, हमने बताया कि 14 करोड़ लोगों से ज़्यादा हमारे प्रदेश में टीकाकरण हो चुका है और जो बचा है वो हम चाहेंगे कि इस वर्ष के अंतिम समाप्त होते होते हमारा भारत, हमारा उत्तर प्रदेश जो है संपूर्ण टीकाकृत हो जाए। अब जहां तक आपने कहा रैलियों की बात, तो उसके लिए हमने स्वास्थ्य सेवाएं हर जगह से सुधार, सुचारू रूप से सुधार किया है। हमारे 75 जिलों में जो आपने कहा बच्चों के ऊपर इसका खतरा है, बच्चों के लिए आपने विशेष आईसीयू की व्यवस्था की गई है और उसके अलावा मेडिकल एसोसिएशन को हर जगह तैनात कर दिया गया है। हमारी जो है नर्सिंग सेवाओं को सुचारू रूप से व्यवस्था कर दिया है। हर अस्पतालों को ऑक्सीजन और वेंटिलेटर की कमी नहीं हो, इसके लिए आपने देखा होगा ऑक्सीजन प्लांट हमारे लगाए जा चुके हैं और विषय विशेषज्ञ जो हमारे कोविड के लिए निरंतर रिसर्च कर रहे हैं, ये हर तरह से हम चाहेंगे कि हमारा उत्तर प्रदेश इस चुनाव से बचते हुए, जान है जहान को भी पालन करते हुए चुनाव भी हो गए और हमारी जनता जो है इस जो है कोविड महामारी से बचकर सुख समृद्धि के ओर पथ पर आगे बढ़ती रहेगी।
जी बिल्कुल देशबंधु जी, अब मैं संतोष जी आपके पास आना चाहूंगी। जिस तरह से कोरोना की ये लहर बढ़ रही है और वैक्सीनेशन भी तेजी से हो रहा है, तो क्या बच्चों के लिए जल्द से जल्द वैक्सीन आनी चाहिए? देशबंधु जी, मैं आप, आपसे पूछना चाहूंगी, जिस तरह से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, क्या कहेंगे इस पे, बच्चों के लिए कब तक वैक्सीन आनी चाहिए?
नहीं देखिए शिखा जी, ये एक वैश्विक महामारी है। हम तो चाहेंगे, मेरा या अगर व्यक्तिगत पूछेंगी तो मैं तो चाहूँगा शीघ्र अतिशीघ्र बच्चों के लिए वैक्सीनेशन आए और बच्चे भी इस महामारी से बचकर निकलें। और जहाँ तक आप हमारे वैज्ञानिक निरंतर प्रयास कर रहे हैं, देखिए जिन विपक्षियों ने झुठलाया कि हम वैक्सीनेशन नहीं बना सकते, बड़ी हर्षोल्लास की बात है कि आज हम सक्षम हैं कि हम ना अपने ही भारतवर्ष के प्रत्येक नागरिक के लिए वैक्सीन उपलब्ध करा रहे हैं, वरन विश्व के वो तमाम देश जो हमारे जहां पर वैक्सीनेशन की कमी है उनको भी आपूर्ति कर रहे हैं। तो इस बात का मैं आश्वासन आपके चैनल के माध्यम से दिलाना चाहता हूं कि चुनाव भी होंगे और जो हमारी जनता जो है वो इस वैक्सीनेशन और इस महामारी से जल्द से जल्द मुक्त भी होगी। हो गया, खत्म।
संतोष जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी, जिस तरह से बच्चों पर अब तीसरी लहर का खतरा बना हुआ है, तो क्या कहेंगे, क्या बच्चों के लिए जल्द से जल्द वैक्सीन आनी चाहिए और उनका वैक्सीनेशन कितना सुरक्षित रहेगा? संतोष जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं? तो हमारे पास वक्त की कमी है, जिसकी वजह से हमें यहीं इस चर्चा को रोकना पड़ रहा है। आप दोनों मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल जो चुनावी माहौल है उसको देखते हुए हम यही कहेंगे कि अभी भी लोगों को सुरक्षित रहने की यानी कि सतर्क रहने की जरूरत है। और जिस तरह से चुनावी माहौल है और दुनिया अब नए वेरिएंट को देख रही है, ओमिक्रॉन को देख रही है, जिस तरह से ओमिक्रॉन फैल रहा है उसे देखकर लोगों के मन में कई सवाल भी उठ रहे हैं कि भारत में क्या इसकी वजह से तीसरी लहर आएगी और इसके ऊपर क्या रिसर्च करना चाहिए, और जो कुछ भी चीजें हैं उसको लेकर लोग भयभीत है। भयभीत होने की जरूरत नहीं है, हम इसे आराम से हरा सकते हैं क्योंकि अब ज्यादा से ज्यादा लोगों का वैक्सीनेशन हो चुका है और वैक्सीनेशन की वजह से ये तीसरी वेरिएंट जो है वो कमजोर हो चुका है। तो हम डरने की जरूरत नहीं है और ना ही हम डरा रहे हैं, हम सिर्फ चेता रहे हैं कि हमें सावधान रहने की जरूरत है।
आंकड़े बढ़ रहे हैं, पहले से हम सतर्क भी हो रहे हैं। तो कोरोना की वैक्सीन बहुत जरूरी है, साथ ही मास्क लगाना जरूरी है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी है। जो भी दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं उसका पालन करते हुए हम कोरोना के हर वेरिएंट को हरा सकते हैं। साथ ही जिस तरह से लापरवाही बरती जा रही है और सरकार जितना ध्यान चुनाव की तरफ दे रही है, अगर उतना ध्यान स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पे देगी, वैक्सीनेशन पे देगी, तो आराम से हम इसे हरा देंगे। पहली और दूसरी लहर से हमने सबक लिया है और सरकार को इस ओर भी ध्यान देना चाहिए। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, आप बने रहिए प्राइम टीवी के साथ।